Hello friends, welcome to GK study. तो आप सभी को पता ही है कि कल जो है वो कैबिनेट की मीटिंग थी, बहुत सारे डिसीजन उसमें लिए गए हैं, तो उसके ऊपर बात करेंगे। और उसके साथ साथ जो है वो HPRCA की क्या अभी फ़िलहाल के लिए सिचुएशन चली हुई है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जो है वो ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं वैकेंसीज की, जो जनरली वैकेंसीज निकलती हैं कि भाई मतलब कि कागज़ों में निकलती है, बाकी कब ग्राउंड लेवल पर निकलेगी, क्योंकि अभी तो पुरानी वैकेंसीज का भी कोई डिसीजन नहीं हुआ है। तो स्टाफ नर्स का बहुत सारे बच्चे वेट कर रहे थे, तो स्टाफ नर्स की 300 पोस्टें भरी जाएंगी, ठीक है। मेडिकल ऑफिसर की 14 पोस्टें, वार्ड बॉय की सैंतालीस पोस्टें, ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट की 4 पोस्टें, साइकेट्रिस्ट और क्लिनिकल जो साइकोलॉजिस्ट होता है 4 पोस्टें उसकी, रेडियोग्राफर की 2 पोस्टें होगी, ट्रांसप्लांट कोऑर्डिनेशन की 2 पोस्टें होगी, डाटा एंट्री ऑपरेटर या डेटा एंट्री ऑपरेटर 10 पोस्टें होगी, सफाई कर्मचारी की 40 और सिक्योरिटी गार्ड की 30। ये सारी जो पोस्टें भरी जाएंगी वो आपकी जो है वो doctor Rajendra Prasad government medical college या टांडा कॉलेज जिसको बोलते हैं कांगड़ा में भरी जाएगी, ठीक है। तो जो भी बच्चे स्टाफ नर्स की तैयारी कर रहे हैं या फिर उसके लिए पूछ रहे थे, तो भाई 300 वैकेंसीज आने वाले समय में यहाँ आपको जो है वो देखने को मिलेगी, ठीक है जी। इसके अलावा आपको जो है वो स्टाफ नर्स की 400 पोस्टें और मेडिकल ऑफिसर्स की जो है वो 21 पोस्टें और ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट की जो है वो 43 पोस्टें ये आपको देखने को मिलेगी IGMC Shimla plus Atal institute of medical super speciality Chamiyana में, ठीक है। तो ये दोनों जगह पर जो है वो मिलकर ये पोस्टें भरी जाएगी। तो अगर एक तरीके से देखें तो स्टाफ नर्स की आपकी टोटल जो है कुछ 600 प्लस पोस्टें यहाँ पर जो है वो भरी जाएंगी, ठीक है जी। तो याद रखिएगा अच्छे से, मतलब जो इसकी तैयारी कर रहे हैं 700 पोस्टें जो हैं वो आईजीएमसी मतलब कि सबको मिलाकर अगर आप नर्सिंग की बात करें तो 700 पोस्टें आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है वो assistant conservator of forest in forest department 5 पोस्टें जो है वो उसकी निकाली जाएंगी। तो ये जनरली, और इसके अलावा भी छोटी मोटी पोस्टें 10 12 20 पोस्टें जो है वो अदर अदर डिपार्टमेंट में भी है, उसके बारे में ज़्यादा हम यहाँ पर जो है वो बात नहीं करेंगे। स्टाफ नर्स के बारे में मैंने इसलिए ज़्यादा बात करी क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेरीज जो है वो आती रहती है कि स्टाफ नर्स की पोस्टें कब आएंगी, कहाँ पर आएंगी, तो वो मैंने सारी चीज़ें आपको जो है वो क्लियर कर दी है, ठीक है जी। बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पुलिस अपडेट के बारे में, पुलिस कांस्टेबल के बारे में। देखिए, लोक सेवा आयोग ही जो है वो पुलिस कांस्टेबल की भर्ती करेगा, इसके लिए सरकार ने जो है वो परमिशन दे दी है। वैसे तो परमिशन पहले भी दी गई थी, बट अब जो है वो इसको रिटर्न में मतलब वहां पर मेंशन किया जाएगा और उसके बाद एचपीपीएससी को जो है वो भेज दिया जाएगा, क्योंकि जो आपके यहाँ से रूल्स और रेगुलेशन भेजे गए थे एचपीपीएससी को, उसमें ये मेंशन नहीं किया गया था कि कौन जो है वो एग्जाम कंडक्ट करवाएगा। तो ये पहले मेंशन करना पड़ेगा, उसके बाद एचपीपीएससी को जाएगा और एचपीपीएससी फिर तैयार बैठा है आपका नोटिफिकेशन आउट करने को। तो ये सारी चीज़ें होने वाली है। तो पुलिस के रिगार्डिंग तो मैंने हमेशा ही आपको बोला है कि अपने ग्राउंड वगैरह की तैयारी जो है वो अच्छे से रखिएगा, क्योंकि ग्राउंड जो है वो चेंज नहीं होगा जो सीरियस है एग्जाम के लिए, और उसके साथ साथ जो है वो रिटर्न की तैयारी भी जो है वो साथ साथ रखिएगा। तो डिस्क्रिप्शन में GK STUDY App का लिंक है, हमारा पुलिस बैच जो है वो शुरू हो चुका है, आप पुलिस बैच को जाकर जो है वो ज्वाइन कर सकते हो। 6 महीने का कोर्स है जिसमें आपको अच्छे से जो है वो तैयारी करवाई जाएगी, ठीक है। बाकी आपकी अपनी चॉइस है।
अच्छा, अगली जो अपडेट है उसके ऊपर मैं खुद ही विश्वास नहीं करता हूं, बट बच्चे पूछ रहे थे तो फिर भी मैंने शेयर कर दी, बट मुझे इसके ऊपर जो है वो एक परसेंट भी जो है वो ट्रस्ट नहीं है, क्योंकि पहले भी इस तरीके की अपडेट जो है वो आ चुकी है कि J I T post code 817 का परिणाम जो है वो आज या कल में घोषित हो सकता है। तो आज तो भाई निकल चुका है, ठीक है, रात अभी बाकी है, क्या पता रात को ही कर दें, जो कि पॉसिबिलिटी है नहीं, कल भी जो है वो आ जाएगा, ठीक है। बट इसके ऊपर जो है वो मुझे ट्रस्ट नहीं है और मुझे पता है मैक्सिमम बच्चों को ट्रस्ट नहीं होगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट में जो भी उच्च न्यायालय के परिणाम घोषित करने के बाद जो है वो मंजूरी दे दी है, मंजूरी तो हमेशा से ही मिल रही है, और उसके बाद भी ये थोड़ा सा जो है वो कोर्ट में चला हुआ था केस, बट देखने को मिलेगा कि कितनी जल्दी जो है वो ये रिजल्ट घोषित करते हैं, टोटली डिपेंड करता है आपका गवर्नमेंट के ऊपर, ठीक है। तो इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि मुझे भी रियलिटी पता है और आपको भी जो है वो रियलिटी पता है कि फिलहाल के लिए इसमें कितनी देर होने वाली है। हाँ, अगर कल हो जाता है तो भाई बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है, सभी बच्चों के लिए, बट चांसेस आपको भी पता है कि थोड़े जो है वो कम है। बात करें अगर HPRCA की, ठीक है, अब देखिए HPRCA में अलग ही कुछ सीन चले हुए हैं। यहाँ पर बच्चे वेट कर रहे हैं कि कब जो है वो टीजीटी की वैकेंसी आए, ठीक है, कब जो है वो एसआई की वैकेंसी आए, कब जो है वो हमारे पुराना एसआई का एग्जाम अभी तक नहीं हुआ, वो हुए, जेआईटी के एग्जाम पेंडिंग पड़े हैं, बहुत सारे ऐसे एग्जाम पेंडिंग पड़े हैं जो कि होने हैं, किसी के रिजल्ट आने हैं। तो उसके ऊपर सबके ऊपर नज़र सबके मतलब कि सबकी नज़र किसके ऊपर है, वो है HPRCA के ऊपर, ठीक है जी। HPRCA ही जो है वो 817 का रिजल्ट भी निकालेगा, चलो रिजल्ट अलग बात है, बट एग्जाम कंडक्ट करवाने की यहाँ पर जो है वो बात करते हैं। तो ये पर यहाँ पर आपको पता ही होगा कि ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट जिसका पोस्ट कोड 1073 था, तो पायलट आधार पर जो है वो उसकी एक एग्जाम करवाया गया था ऑनलाइन, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट का कहना है कि भाई ऑनलाइन ही जो है वो अब एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे। तो एक पायलट आधार पर जो है वो करवाया गया था एक आउटसोर्स एजेंसी से, और मैंने आपको बीच में बताया था कि एजेंसी इनकी अभी फाइनल नहीं हो रही है। तो जिस एजेंसी से करवाया गया था, ठीक है, एग्जाम, उसने क्या किया था कि उसने अलग-अलग जगह पर जो है वो चार आपके सेंटर बनाए थे, चार सेंटर बनाए थे। अब चार सेंटर बनाए हैं, चार सेंटर का बिल उन्होंने जो HPRCA को दिया है वो दिया है 36 लाख रुपए, ठीक है, 36 लाख रुपए एक एग्जाम को कंडक्ट करवाने का जो बिल थमाया है वो थमाया है आपका 36 लाख रुपए, जो कि अभी तक जो है वो HPRCA की तरफ से जो है वो पेंडिंग पड़ा है। 36 लाख रुपए का बिल एक एग्जाम को कंडक्ट करवाने के लिए, जिसमें आपके जो है वो कितने सेंटर बनाए गए थे आपके, वो बनाए गए थे चार सेंटर। अब अगर कल को पटवारी का एग्जाम आता है, ठीक है, या फिर कोई ऐसा एग्जाम आता है जिसमें भर भर कर स्टूडेंट्स जो है वो अप्लाई करते हैं, तो उसमें तो आपको पता ही है कि कितने सेंटर बनाने पड़ेंगे और फिर कितना ज़्यादा जो है वो आपको पे करना पड़ेगा HPRCA को, जब यहाँ पर सिर्फ एक एग्जाम के लिए 36 लाख रुपए जो है वो यहाँ पर पे करने हैं। और अभी तक जो है वो उसका रिजल्ट भी जो है वो नहीं निकला है, जो पायलट आधार पर आपकी भर्ती करवाई गई थी। तो ये अलग ही जो है वो यहाँ पर सीन चला हुआ है, ठीक है।
कि चार महीने हो गए इसकी पेमेंट अभी तक नहीं हुई है जो आपकी भर्ती एजेंसी है। और फिर मैंने आपको बताया था कि दोबारा से इन्होंने टेंडर जो है वो इन्वाइट किए थे कि भाई दोबारा से हम टेंडर मंगवा रहे हैं, तो टेंडर जब आएंगे या फिर उसके ऊपर क्या डिसीजन लिया गया है इसका अभी जो है वो कुछ नहीं बताया गया है। अच्छा, जो चेयरमैन है HPRCA के आर के प्रूथी, उनके द्वारा ये स्टेटमेंट दी गई है कि जितनी भी औपचारिकता है उनको जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा, ठीक है। और जो बड़े अधिकारी हैं उनके उनके साथ चर्चा चुर्चा हुई है, तो जल्द ही परीक्षा वगैरह के परिणाम जो है वो घोषित किए जाएंगे, जैसा कि हर बार जो है वो बोला जाता है, ठीक है। तो 817 का अगर रिजल्ट जल्दी आ जाता है तो वेल एंड गुड है, वो भी HPRCA के अंडर आएगा। बट जो एग्जाम है, जैसे बच्चे पूछते हैं टीजीटी का एग्जाम कब आएगा, स्पेशली टीजीटी का पूछते हैं बच्चे, तो भाई जब तक कोई एजेंसी फाइनल नहीं होती है, आउटसोर्स एजेंसी जिसके माध्यम से एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे जो कि ऑनलाइन बोले जा रहे हैं, ठीक है, तो तब तक तो यार आपके नोटिफिकेशन आने के चांसेस जो हैं वो थोड़े कम है, ठीक है। अब जितनी जितनी जल्दी जो है ये काम करते हैं उतनी जल्दी आपको बेनिफिट मिलेगा। अच्छा, ये तो चीज़ हुई। एक और मैटर यहाँ पर ये हो रहा है कि भाई यहाँ पर स्टाफ की बहुत ज़्यादा कमी चल रही है, ठीक है। सोलह मेंबर्स जो हैं वो यहाँ के स्टाफ में हैं जिनके मतलब कि सिर पर सारा काम चला हुआ है, और एक साल तो लगभग हो ही गया है, एक से क्या दो ही साल हो गए हैं कि जो HPRCA है वो आपका जो है वो प्रॉपर फंक्शनिंग में अभी तक जो है वो नहीं आया है। जो पहले था HPSSC, ठीक है, उसमें कितने मेंबर्स थे, उसमें पैंसठ से सत्तर मेंबर थे जो कि वर्क करते थे। किस तरीके का वर्क करते थे वो आपको पता ही है, ठीक है जी। मतलब कि पैंसठ सत्तर लोग थे जो कि वहां पे कार्यभार संभालते थे, बट अब जो है वो सोलह मेंबर है, तो काम करना कहीं ना कहीं पर जो है वो मुश्किल हो रहा है, ठीक है। एक आपको पता ही है कि कितनी ज़्यादा वैकेंसीज के तो रिजल्ट ही पेंडिंग पड़े हैं, उसके बाद आपका जो है वो कुछ ऐसे प्रीवियस एग्जाम पेंडिंग पड़े हैं जिनको कंडक्ट करवाना है, और उसके अलावा कुछ न्यू एग्जाम्स तो भाई इनके बाद ही आएंगे। तो इन सभी चीज़ों के लिए स्टाफ की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो भाई आप इस सबसे बढ़िया है कि HPRCA में ही वैकेंसी निकाल दो, एटलीस्ट बच्चे उसके लिए अप्लाई कर लेंगे, उन्हीं का ही स्टाफ बना लो, ठीक है। ये सजेशन हम आप चाहें तो गवर्नमेंट को दे सकते हैं। बट फिलहाल के लिए HPRCA का यही चला हुआ है कि भाई दो मैटर चले हुए, अब इसके ऊपर कितनी जल्दी क्या क्या होता है ये आपको आने वाले समय में पता लगेगा। पुलिस की वैकेंसीज मैं दोबारा बोल रहा हूँ बहुत जल्दी आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है, क्योंकि अब जो है वो फाइनल गवर्नमेंट ने बोल ही दिया है कि HPPSC जो है वो पुलिस की भर्ती जो है वो कंडक्ट करवाएगा। एक नोटिफिकेशन HPPSC के पास जाएगा और उसके बाद आपको बहुत जल्दी जो है वो नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, तो उसकी तैयारी आप अच्छे से कर सकते हो। बाकी डिस्क्रिप्शन में GK STUDY App का लिंक है, वहां हमारे बैच के साथ जुड़ सकते हो, जिसमें आपको अच्छे से जो है वो तैयारी करवाई जाएगी। वीडियो कोर्सेज है, लाइव क्लासेस हैं, पीडीएफ है, मॉक टेस्ट है, सब कुछ आपको जो है वो पूरा पैकेज मिलेगा, ठीक है। और प्राइस जो है वो हिमाचल प्रदेश में सबसे कम रहेगा। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।